हेलो दोस्तों, S.k electronics work में आपका स्वागत है। दोस्तों कैसे हैं आप सभी, आशा करते हैं आप बहुत अच्छे होंगे। भाई मेरे पास एक होम थिएटर आया है रिपेयर होने के लिए, ये है Panasonic का, आप देख सकते हैं ओरिजिनल Panasonic का है, ठीक है। इसमें क्या प्रॉब्लम है मैं अभी आपको बताऊंगा। पहले आप यहाँ पे इसका मॉडल नंबर वगैरह देख लीजिए। इसका मॉडल नंबर है यहाँ पे देख लीजिए, यहाँ 2.1 चैनल स्पीकर, ये देखिए SC-HT20GW K, ये इसका मॉडल नंबर है, ठीक है। आपने इसका मॉडल नंबर देख लिया यहाँ पे अच्छे से। अब इसके अंदर जो फॉल्ट है दोस्तों, यहाँ पे जो हमारा पैनल होता है ना मेन, मतलब जो इसे कंट्रोल वंट्रोल करता है, ये वॉल्यूम जो है ना, ये आपका जो है ना, ये एक दबाने वाला वॉल्यूम है, मतलब एक प्रेस वाला होता है। एक तो होता है कि एक लिमिट होती है, समय पे रुक जाता है, यहाँ आ गया और यहाँ पे रुक गया, ठीक है। ये सिर्फ एक बटन को बार बार प्रेस करते हैं, ये लिमिटेड, इसका अनलिमिटेड होता है, मतलब जैसे जैसे आप बढ़ाओगे ऐसे इधर का बटन दबेगा, इधर करोगे तो इधर का बटन दबेगा। ना तो ये काम कर रहा, ना यहाँ कोई ये लाइट वाइट आती है, यहाँ ना कोई लाइट आई, मतलब इसका जो पैनल है वो काम नहीं कर रहा, ना ये चल रहा। तो दोस्तों ऐसी क्या प्रॉब्लम है इसके अंदर जो ऐसी प्रॉब्लम कर रहा है? ये सेट है, कस्टमर ने कहा कि भाई ढाई से तीन साल चलाया मैंने, उसके बाद ये बंद हो गया। तो चलिए दोस्तों खोल के देखेंगे, पहले आपको चला के दिखाएंगे। देखिए कहाँ फॉल्ट है, कैसे फॉल्ट है। देखिए यहाँ पे, देखिए एक यहाँ पे स्विच लगा हुआ है ऑन ऑफ का, आप देख सकते हैं, ये देख सकते हैं ऊपर की तरफ को ऑन है, नीचे की तरफ को ऑफ है, यहाँ पे साफ साफ लिखा हुआ है। और ये देख सकते हैं ये है इसकी मेन लीड, और ये मेन लीड मैंने यहाँ पे दोस्तों यहाँ पे रखी हुई है, ठीक है, आप देख सकते हैं। अब मैं यहाँ पे देखिए सीरीज बोर्ड में ये तार लगा हुआ है, यानी कि यहाँ लाइन है, तो मैं इसे हटा लेता हूँ। तो अब देखिए ये मैंने प्लग लगाया और यहाँ से जो है ना स्विच ऑन है, आप बेफिक्र आइए, स्विच ऑन है। यहाँ पे कोई लाइट वाइट आई नहीं रही, देखिए आप देख सकते हैं कोई पैनल में लाइट नहीं है, नहीं फुल्ली सेट हमारा डेड है। देखिए कोई भी लाइट वाइट नहीं है, देखिए यहाँ पे लाइट इंडिकेट शो होता है, वो कोई इंडिकेटर वगैरह भी नहीं है। तो इसको सेट को चलाने के लिए क्या सीन रहता है, जैसे हमने मेन लाइन दी तो बेस वॉल्यूम ट्रेबल वाला, ये जो वॉल्यूम वाला है ना बटन, कुछ देर तक ब्लिंक करता है, फिर ये रेगुलर ऐसे ब्लिंक करने के बाद हमारा सेट ऑन हो जाता है। मैं इसका प्रोसेस बता दूँ क्योंकि अब से पहले हमने बहुत सारे होम थिएटर इस तरह का हम रिपेयर कर चुके हैं, हम होम थिएटर हर तरह करते हैं। तो भाई कोई लाइट वाइट नहीं आ रही। चलिए दोस्तों ओपन करते हैं, देखते हैं इसके अंदर क्या फॉल्ट है। ओपन कहाँ से करना है आपको दोस्तों, देखिए यहाँ पे इसमें पेच लगे हुए हैं, देख सकते हो यहाँ पे पेच लगे हुए हैं, क्योंकि अब ऐसा नहीं है कि आपको पैनल पे काम करना है, पहले आपको सप्लाई चेक करनी पड़ेगी ना। कोई भी अगर ऐसी दिक्कत आती है तो सब, सबसे पहले तो आप सप्लाई ही चेक करोगे। तो हम करिए दोस्तों यहाँ पे होम थिएटर को सीधा कर लेते हैं और दोस्तों आपको दिखाते हैं। तो दोस्तों हमें यहाँ पे होम थिएटर को करना है सीधा, ये देखिए, और हम यहाँ पे इसके पीछे के जो हैं जितने भी पेच लगे हुए हैं ये सभी पेच खोल लेते हैं। हम कैमरे को करते हैं सेट। तो दोस्तों हमने कैमरे को एक तरफ रख दिया। अब हम दोस्तों इसके यहाँ पे जो जितने पेच लगे हुए हैं जल्दी से खोल लेते हैं। और मेरे भाई जो भी आप चैनल पे अगर पहली बार विजिट कर रहे हो, पहली बार देख रहे हो, तो यार सब्सक्राइब कर लो, आपका कोई पैसा चार्ज नहीं लगेगा अगर पहली बार देख रहे हैं। हमारे पहले सब्सक्राइबर हैं तो आप प्लीज़ वीडियो को लाइक कर लेना, क्योंकि आपके लिए मेहनत करते हैं हम, सिर्फ आपके लिए, बिल्कुल फ्री। क्योंकि भाई ये जो रहती है ना एक तरह से मान लो कि आपको बिल्कुल पूरा प्रॉपर हम काम सिखा रहे हैं, क्योंकि इसमें कोई भी जुगाड़ वाला सीन नहीं होता। हम जो काम सिखाते हैं जेन्युइन सिखाते हैं। और दोस्तों हमारी है यहाँ पे दुकान, ठीक है, हमारी है दुकान भाई, यहाँ तो कुछ ना कुछ नया सिस्टम रिपेयर होने के लिए आता है। एलईडी टीवी हुआ, home theater सिस्टम हुआ, कुछ से कुछ रिपेयर होने आता रहता है। तो अगर आप इन चीज़ों में इंटरेस्ट लेते हैं या सीखना चाहते हैं इस काम को तो भाई आप बेफिक्र होके आ सकते हैं हमारे चैनल पर, आपका वेलकम है। तो भाई देखिए हमने बोर्ड खोल लिया है। सबसे पहले तो ये कनेक्टर है, ये बेस का मैं हटा लेता हूँ क्योंकि ये यहाँ से आया हुआ है, ये ऊपर की तरफ से। तो देखिए दोस्तों सबसे पहले तो इसमें यहाँ पे हमें दोस्तों इसकी पावर सप्लाई को चेक करना होगा। तो पावर सप्लाई के लिए मैं यहाँ पे थोड़ा सा कैमरे को नीचे करता हूँ, थोड़ा सा मैं कैमरे को यहाँ पे लेकर आता हूँ। सबसे पहले हमें पावर सप्लाई को टेस्ट करना होगा। यहाँ पे देखिए तो सबसे पहले हम ये देखेंगे इसमें पावर सप्लाई के तार कौन से हैं। आपको देखना है पावर सप्लाई के लिए पहचान क्या होती है, या तो हमारे दोस्तों एस एम पी एस उसमें सप्लाई बनी होती है या होता है हमारा ट्रांसफार्मर। तो देखिए दोस्तों इसमें ट्रांसफार्मर, ट्रांसफार्मर से ये वाले वायर आए हुए हैं। तो ये देखिए यहाँ पे वायर आए हुए हैं ये वाले, ठीक है। यहाँ पे दोस्तों पाँच तार का एक कनेक्टर लगा हुआ है, आप देख सकते हैं भाई। देखिए मैं यहाँ से दिखाता हूँ, ये देखिए पाँच तार का कनेक्टर लगा हुआ है, दो पीले तार हैं भाई यहाँ पे आप देख सकते हो साफ साफ, और दो दो हमारे नीले हैं और एक काला है, ठीक है। यहाँ पे आपने देख लिया। मैं ज़रा लाइट को ऊपर की तरफ लगाता हूँ, आपको सही से दिखेगा। देखिए अब आपको थोड़ा सही तरीके से दिख रहा होगा, ठीक है। अब इसमें क्या देखिए, जो ये दो पीले वाले तार हैं आप यहाँ देख सकते हो, ये दो पीले वाले तार हैं। यहाँ पे दोस्तों ये देखिए चार डायोड लगे हैं, ये इस लाइन के हैं। और यहाँ पे दोस्तों जो यहाँ पर ब्लू ब्लैक ब्लू जो है यहाँ पे देखना, ये देखिए मैं भी दिखाता हूँ। यहाँ पे जो देखिए जो जो ब्लू ब्लैक ब्लू जो है ना, ये वाले तार जो हैं, अभी थोड़ा सा यहाँ पे कैमरा फोकस करने में दिक्कत कर रहा था। ये देखिए यहाँ पे तीन तार हैं, ब्लू ब्लैक ब्लू, ये इन दो वाले के लिए हैं, मतलब ये जो चार डायोड लगे हैं, यानी कि इसमें दो तरह की सप्लाई है हमारी, बारह जीरो बारह की है, ठीक है, और एक हमारी जीरो बारह की है, जो कि यहाँ पे देखिए दोस्तों एक रेगुलेटर लगा हुआ है सेवन एट जीरो फाइव। मैं थोड़ा सा जूम करके दिखाता हूँ, ये देखिए दोस्तों आप, आप अच्छे से देख पा रहे होंगे, यहाँ पे लगा है एल अठहत्तर जीरो पाँच, ठीक है। यहाँ पे एक रेगुलेटर आईसी लगी हुई है, तो इसके लिए जीरो बारह वोल्ट करके और पाँच वोल्ट आउटपुट होती है। तो हम अभी यही वोल्टेज चेक करेंगे। देखिए अभी सेट ऑन है, मैं आपको प्रॉपर दिखा दूंगा, ठीक है। सेट यहाँ पे ऑन है, कभी आप भाई ये समझ लो कि भाई सेट ऑफ हो क्या पता। तो ये देखिए स्विच यहाँ पे ऑन है भाई, ठीक है, और वहाँ पे भी देखिए प्लग लगा हुआ है और वो वहाँ पे लाइन ऑन है। तो अभी मैं यहाँ पे दोस्तों आपको वोल्टेज चेक कराता हूँ, क्योंकि भाई हम जो वीडियो बनाते हैं बहुत बढ़िया बनाते हैं, सही तरीके से और एकदम सच्चाई के साथ जेन्युइन तरीके से बनाते हैं। तो आपने मल्टीमीटर देख लिया, यहाँ पे ये प्रोब देखिए मैं इसको टच करता हूँ, अभी देखना ये मैंने टच करी तो यहाँ पे जो है अभी रीडिंग आ जाएगी, जो भी रीडिंग आ देखिए शॉर्टिंग दिखा रहा है, ठीक है। तो अब मैं आपको दोस्तों यहाँ से अब मुझे देखिए आपको मीटर भी दिखाई दे रहा होगा और ये भी दिखाई दे रहा होगा। तो सबसे पहले आपको क्या करना है, ये जो अठहत्तर जीरो पाँच जो रेगुलेटर आईसी देख रहे हैं ना, आपको यहाँ पे वोल्टेज चेक करनी है कि इस पर हमारी जो पाँच वोल्टेज बननी है नहीं बननी है। तो वन नंबर और टू नंबर पे आपको पहले बारह वोल्ट देखनी है। तो ये देखिए भाई हमारी बारह वोल्ट नहीं बननी है यहाँ पे, और आउटपुट में देख लेते हैं, जब आउटपुट में तो कोई बनेगी नहीं जब इनपुट नहीं आ रही, तो ये तो ओम्स में रीडिंग आ रही है, तो भाई इस पर हमारी वोल्टेज नहीं बननी है। और जो हमारे यहाँ पे डायोड लगे हैं बड़ी वाली लाइन को और देख लेते हैं, तो देखिए भाई 28 वोल्टेज एसी दिखा रहा है, वहाँ पे 28 वोल्टेज आ रहा है। देखिए अब मैं यहाँ से दिखा दूँ आपको, थोड़ा सा अब दिखाई देगा। ये देखिए, क्योंकि आपको दिखना भी चाहिए ना सही सही जो रूप है, क्योंकि ये फोकस एक ही जगह करेगा कैमरा। तो ये देखिए मैं अगर यहाँ चेक कर रहा हूँ तो वहाँ पे एसी अट्ठाईस पॉइंट छियानवे वोल्ट लिख रहा है साफ साफ। तो यानी कि जो बड़े वाली लाइन है वो हमारी क्लियर है और जो छोटे वाली लाइन है वो हमारी नहीं आ रही है। तो एक बार इसे हम इस तरह से कर लेते हैं। अब देखिए यहाँ पे ध्यान दीजिए आप, ये देखिए भाई यहाँ पे ध्यान दीजिए, थोड़ा सा कैमरे को जूम आउट करता हूँ, अभी आपको अच्छे से दिख जाएगा। अब देखिए भाई यहाँ पे, यहाँ पे हमारी पांच पिन है, यहाँ पे एक दो तीन चार, मतलब जो तार आए हुए थे। अब मैंने क्या बताई थी, यहाँ पे जो तीन तार हैं दोस्तों, ये देख सकते हो तीन तार, भाई ये वाले भी हमारा डायोड पे चला गया और हमारा ये वाला भी डायोड पे चला गया इन पे, ठीक है। और बीच वाला हमारा क्या हो गया, ग्राउंड हो गया, ठीक है। और ये जो शुरू के दो पॉइंट है, ये शुरू के दो पॉइंट, ये हमारे जीरो बारह करके यहाँ पे रेक्टिफायर पे आए। तो हम ये देखेंगे कि यहाँ पे जीरो बारह वोल्ट हमारी ट्रांसफार्मर से तो दिक्कत नहीं कर रही है। तो ज़रा देख लेते हैं अभी। पहले यहाँ पे जो ये शुरू की जो दो पिन है इन पे लगा के देखते हैं वोल्टेज कितनी आ रही है। तो देख सकते हो मल्टीमीटर में कोई वोल्टेज शो नहीं हो रही। तो अगले वालों पे चेक करता हूँ, जो अगले वाले हमारी बारह जीरो बारह के हैं। तो ये देखिए भाई चौदह आ रही है एसी, चौदह पॉइंट अड़तालीस, ठीक है। अगले चेक करते हैं तो ये देखिए अगली भी आ रही है। तो भाई ये जो हमारी दो लाइन है ना, ये जो दो लाइन है वो ट्रांसफार्मर से ही वोल्टेज नहीं आ रही है। तो इसका रीज़न क्या हो सकता है, यहाँ पे कनेक्टर निकाल के देख लेते हैं। कनेक्टर एक बार देख लेते हैं सही से लग रहा है नहीं लग रहा है। तो देखिए दोस्तों भाई कनेक्टर भी अच्छे से लॉक है, कोई दिक्कत नहीं है। देखिए मैं दिखा देना चाहता हूँ, कनेक्टर भी अच्छे से लॉक है, ऐसा नहीं है कि कनेक्टर हल्का लग रहा हो या कोई दिक्कत आ रही हो। तो यहाँ पे कनेक्टर भी जो है ना बहुत अच्छे से लगा हुआ है, देख सकते हो कनेक्टर भी बहुत अच्छे से लॉक है। तो मैं एक बार यहाँ पे अनलॉक करता हूँ यहाँ से दबा करके, और ये कनेक्टर निकाल लिया। तो देखेंगे कनेक्टर में कोई कार्बन वार्बन तो नहीं लग रहा है भाई। तो मैं अगर देख रहा हूँ तो पिन तो मुझे पाँचों पाँचों बिल्कुल क्लियर लग रही है। चलो अब इसको एक तरफ कर देते हैं। अब यहाँ पे दोस्तों यहीं पे वोल्टेज चेक कर लेते हैं हम। देखिए मुझे लग रहा है डाउट कि इसमें कार्बन है। चलिए मैं हम यहीं पे वोल्टेज चेक कर लेते हैं। मल्टीमीटर रखा, अब आपको क्लियर दिख रहा होगा मल्टीमीटर के अंदर। मल्टीमीटर रखने के बाद आपको करना क्या है, सेट ऑन है अभी हमारा। तो सबसे पहले पीले वायर पे ही, पीले वायर पे ही हमें वोल्टेज चेक करनी है कितनी आ रही है। तो देखिए नाइन पॉइंट सत्तानवे वोल्टेज आ रही है, ठीक है, वहाँ देख सकते हो नाइन पॉइंट सत्तानवे वोल्टेज वहाँ पे आ रही है। अब मैं हटाया तो कोई वोल्टेज नहीं है। और यहाँ देख लेते हैं बीच वाली पे, तो इन पे भी आ रही है, यानी कि कनेक्टर में लगाने के बाद नहीं आ रही। तो ऐसा भी हो सकता है कि वहाँ पे कोई शॉर्टिंग हो। तो देखते हैं कोई शॉर्टिंग तो नहीं है भाई, वहाँ पे सर्किट के अंदर कोई शॉर्टिंग तो नहीं है, कोई सा डायोड तो शॉर्ट नहीं है। तो चेक कर लेते हैं एक बार, कोई सा डायोड तो हमारा शॉर्ट नहीं हो चुका है। तो डायोड चेक करने के लिए विधि क्या होती है, एक तरफ से रीडिंग आती है, एक तरफ से नहीं आती है। तो भाई देख लेते हैं यहाँ पे, पहले डायोड को चेक करते हैं, पहले पे कोई रीडिंग नहीं है, एक तरफ से आएगी, देखते हैं।
देखिए एक तरफ से आई है 800 कुछ के आसपास। दूसरा डायोड को चेक करते हैं, दूसरे डायोड पे कोई रीडिंग नहीं है, मतलब शॉर्ट नहीं है। यहाँ पे उल्टा लगा होता है, ठीक है, ये भी ये भी ठीक है। अठहत्तर जीरो पाँच की वन और टू देख लेते हैं, कोई शॉर्टिंग तो नहीं है। तो भाई ये भी शॉर्ट नहीं है, तो इसका मतलब हमारा कोई कनेक्टर वनेक्टर में भी कोई दिक्कत हो सकती है। तो हम क्या करेंगे, एक बार कनेक्टर के जो ये दो वायर हैं इनको कट करके एक बार डायरेक्ट ही लगा के देखते हैं भाई, ठीक है। हम क्या करेंगे, इनको कट करके डायरेक्ट ही लगा के देखते हैं, क्योंकि ऐसा हो जाता है जब काफ़ी समय हो जाता है तो हमारा जो कनेक्टर है ख़राब हो जाता है। तो सिर्फ हम इसमें से येलो वायर को ही कट करेंगे। वो भी लाइन चालू है, मैं लाइन चालू में ही काम कर रहा हूँ। ये हमने दोनों वायर को यहाँ पे कट कर लिया, ठीक है। तो मैं क्या करता हूँ, इन्हें यहाँ से छील लेता हूँ। छीलने के बाद दोस्तों मैं यहाँ पे डायरेक्ट सोल्डिंग करूँगा तो देखूँगा इसका रेस्पॉन्स क्या रहता है, ठीक है। यहाँ से मैं अभी डायरेक्ट सोल्डिंग करूँगा इसकी, अभी रेस्पॉन्स देखेंगे। तो प्लीज़ यार मैं इसलिए कहता हूँ वीडियो को लास्ट तक देखा रहो, करो, पता नहीं फॉल्ट कहाँ पे मिल जाए, ठीक है ना। पता नहीं फॉल्ट कहाँ पे हो, जो क्या हो, क्या दिक्कत है, क्योंकि भाई हमारे पास जैसा ग्राहक लेकर आए हम भी आपके सामने खोलने बैठ जाते हैं, हमें पता नहीं होता उसमें क्या है क्या नहीं, और लेकिन हमें इतना पता होता है, अपने पे भरोसा होता है कि हम उसे रिपेयर कर देंगे, क्योंकि हम दोस्तों इन चीज़ों से पहले हर एक चीज़ की इनकी स्टडी करे हुए हैं, क्योंकि हमने ये हर चीज़ रिपेयर कर रखी है। ऐसा नहीं हमने ये आज तक रिपेयर नहीं करी, हमने इन चीज़ों की स्टडी पूरी कर रखी है, हमें हर चीज़ों का इनका पता है, ठीक है ना। तो चलिए दोस्तों इन दोनों तार को हम डायरेक्ट एक बार लगा के देख लेते हैं। तो यहाँ पे मैं दोस्तों आराम से लगाता हूँ, ज़रा इसको उठा लेता हूँ यहाँ से। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे दोस्तों मैं यहाँ लगा लेता हूँ। और जो मेरी दुकान है दोस्तों वो थोड़ा सा गांव में है, तो यहाँ पे बच्चे बच्चे आते रहते हैं, चिंगाड़ते रहते हैं, तो उन, वे बच्चा यार भगवान का रूप होते हैं, मैं उन्हें कुछ नहीं कहता। तो ये देखिए दोस्तों अगला भी तार लगा लेते हैं। तो यहाँ तो हमने दोस्तों वायर लगा दिया है, आप देख सकते हैं दोनों। अब हम चेक कर लेते हैं कि भाई हमारी पाँच वोल्टेज बनी है नहीं बनी है। तो मल्टीमीटर लेंगे और मल्टीमीटर यहाँ पे ही रखेंगे अब, ठीक है। देखिए अब आपको दिख रहा होगा। और मल्टीमीटर से हम दोस्तों वोल्टेज चेक कर लेते हैं एक बार। मैं ऊपर की लाइट को से बंद करता हूँ जो आपको अच्छे से दिख पाए। देखिए अब मैं यहाँ पे अठहत्तर जीरो पाँच पे वोल्टेज चेक करता हूँ, वन और टू पे ऊपर की लाइट फिल करता हूँ ज़रा। ये देखिए दोस्तों, देखिए अब ध्यान देना, अठहत्तर जीरो पाँच पे वोल्टेज चेक कर लेता हूँ फिर से। तो ये देखिए डी सी फाइव वोल्ट यहाँ पे बिल्कुल करेक्ट बन चुकी है भाई। देखिए आपके सामने डी सी फाइव वोल्ट बन चुकी है यहाँ पे।
ये देखिए, और इनपुट देख लेते हैं, दस के आसपास बननी है। तो भाई इनपुट भी आ गई और आउटपुट भी आ गई। इसका मतलब क्या था हमारा दोस्तों, जो हमारे कनेक्टर था वो ख़राब हो चुका था, तो हमारी वोल्टेज नहीं बननी। तो अब हम क्या करेंगे दोस्तों, पहले आप सेट को यहाँ पे बंद कर लेते हैं। एक बार हमने ये बंद कर लिया यहाँ पे, ठीक है। अब हमने सेट को यहाँ बंद कर लिया। अब ये जो है पिन हम दोस्तों ये लगा देते हैं इसकी वापसी, जो हमारी मेन सप्लाई की थी इसकी, जो बड़े वाली सप्लाई की हमारी हैवी एम्पेयर की। और जो यहाँ पे बेस का कनेक्टर है इसको भी लगा लेते हैं जी, और एक बार हम जो है चेक कर लेते हैं। तो ये देखिए भाई दोस्तों, हमने यहाँ पे इसको भी लगा दिया और एक बार इसे ऐसे ही रख के हम चेक कर लेते हैं, ठीक है। अब हम इसे एक बार चेक करना होगा दोस्तों हमारी, क्योंकि यहाँ पे वोल्टेज सब आ गई हैं। जिस वोल्टेज का हमें इंतज़ार था वो वोल्टेज सभी मिल चुकी हैं। तो अभी एक बार देख लेते हैं क्या कंडीशन रहती है इसकी। तो यहाँ पे देखेंगे अभी, तो भाई वॉल्यूम बढ़ा के देखते हैं। हाँ, हमने यहाँ पे बंद कर रखा है। तो देखिए दोस्तों, मैंने ऑन किया सेट को, तो अभी यहाँ पे कोई लाइट ब्लिंक, हाँ देखिए ब्लिंक हुई, देखिए आप देख सकते हैं यहाँ पे ब्लिंक हुई, आप देख सकते हो वॉल्यूम की लाइट ब्लिंक हुई थी। और अभी यहाँ पे दोस्तों लाइट आ चुकी थी। ये देखिए, देखिए, ये देखिए वॉल्यूम बढ़ाते ही मतलब यहाँ पे सेटअप ऑन हो चुका है। देखिए, ये देखिए, मैंने कहा था कि जैसे सेट को ऑन करेंगे तो ये हल्के से ब्लिंक करने लगेगी, और जब आप इसका वॉल्यूम वगैरह घुमाओगे तब भी ब्लिंक करेगी। तो पहले ऐसा दोस्तों नहीं हो रहा था। और अब दोस्तों हम देखते हैं इसमें साउंड वाउंड दे के देखते हैं कि काम करता है नहीं करता है। तो देखिए दोस्तों यहाँ पे लिखा हुआ आउटपुट, ये लिखा है आउटपुट लिखा हुआ है, यहाँ इनपुट लिखा है, यानी कि दो, या तो यहाँ इनपुट दे दो, यहाँ ऑक्स की दे दो। तो चलिए दोस्तों मैं इसमें इनपुट देता हूँ, अभी जाके चेक कर दूँ। तो यहाँ पे दोस्तों मेरे पास अभी फ़िलहाल यहाँ पे ये मैंने आरसी वाली लाइन ली है, तो मैं देखिए दोस्तों वाइट में ये लगाता हूँ, लेफ्ट में लेफ्ट। और देखिए जैसे मैंने यहाँ लगाई है लाइन, इसमें तुरंत यहाँ पे बेस आनी शुरू हो गई। ये देखिए, ये देख सकते हो आप, सुन सकते हैं। ये देखिए मैं इसको यहाँ से पूरा बंद कर देता हूँ। ये देखिए अब आपको यहाँ सुनाई दे रही होगी। ये देखिए अभी बेस आएगी, अब देखना। ये देखिए, ये देखिए भाई, ठीक है, यहाँ पे देख लीजिए। अब एक बार स्पीकर और चेक कर लेते हैं इसके। ये हमारा कंफर्म है कि बेस तो हमारी बिल्कुल क्लियर चल रही है, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। अब यहाँ पे जो है ना स्पीकर भी चेक कर लेते हैं। तो स्पीकर के लिए हम क्या करेंगे दोस्तों, इसमें अपनी जो कॉलम है हमारे पास, जो इससे हम चेक करते हैं, तो हमारे पास यहाँ पे वायर पड़े हुए हैं। तो ये देखिए आउटपुट में लगाते हैं, ये देखिए, ये देखिए इधर चल रहा है, इधर और देख लेते हैं ऐसे ही। ये देखिए, और देखिए मंदी तेज देख लेते हैं, और ये ना और ये। तो ये देखिए भाई मंदी तेज भी हो रही है कि ये काम प्रॉपर कर रहा है, अब कोई दिक्कत नहीं है, हमारा सेट एकदम बढ़िया चल रहा है। भाई फॉल्ट था, हमने फॉल्ट को रिपेयर किया, स्टेप बाय स्टेप आपको समझाया। ये आपको वीडियो कैसी लगी प्लीज़ हमें कमेंट में बता देना। और कौन-कौन भाई हमारी वीडियो को वो देख रहे हैं जिनकी दुकानदार है, तो प्लीज़ यार वीडियो को लाइक कर देना और चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लेना। Thank you.